नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education जो आपके लिए जॉब अपडेट लेके आया है और इस बार जो हमारे जॉब अपडेट रहेंगे वो हिमाचल प्रदेश के कोऑपरेटिव बैंक में जो वैकेंसी निकली है उससे रिलेटेड ये अपडेट रहने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी ऐसे डेली जॉब अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को ऑन कीजिए ताकि आपके पास जो हम लोग डेली हिमाचल के जॉब अपडेट लेके आते हैं वो इन टाइम पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं आज की नोटिफिकेशन के साथ। Himachal Pradesh state cooperative bank head office Shimla के द्वारा जो है एक नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिसमें कि ASSISTANT MANAGER की रिक्रूटमेंट इनकी तरफ से निकाली गई है। और ये जो रिक्रूटमेंट है दोस्तों रेगुलर बेसिस पे फिल की जा रही है और आई बी पी एस के माध्यम से जो है इसका एग्ज़ाम वगैरह और सिलेक्शन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट किया जाएगा। इसको APPLY करने की जो LAST DATE है वो तीस सितंबर रखी गई है और दस सितंबर से जो है इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिल होंगे। Application received under any other mode will be rejected. तो इनका जो APPLY करने का मोड होगा वो ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन ही आपको इनकी वेबसाइट के थ्रू APPLY करना होगा। किसी और प्रकार के आवेदन जो है इनकी तरफ से स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अब थोड़ी कंप्लीट डिस्कशन कर लेते हैं कि कितनी पोस्टें हैं, किन कैंडिडेटों के लिए ये वैकेंसी है, SELECTION PROCESS कैसा होगा और भी जो इन्होंने के द्वारा इंपॉर्टेंट नोटिस दिए गए हैं उसके से रिलेटेड चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो ओपनिंग डेट और LAST DATE हो चुकी है और नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इकसठ पोस्टों से रिलेटेड ये रिक्रूटमेंट होने जा रही है, जिसमें कि जनरल और ओबीसी के लिए हज़ार रुपया फीस रखी गई है जो कि नॉन रिफंडेबल होगी। ईडब्ल्यूएस के लिए आठ सौ और S C, S T, I R D P, B P L या अदर बिलोंगिंग्स टू एच पी जो कैटेगरी है उनके लिए आठ सौ रुपये फ़ीस रखी गई है और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी आठ सौ रुपये फ़ीस रखी गई है। जो इनके एडमिट कार्ड होंगे जो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड आएंगे वो सात दिन पहले आएंगे जब भी आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम जो है इनकी तरफ से प्रपोज़ किया गया है या फिर अक्टूबर के लास्ट में या फिर नवंबर के स्टार्टिंग में कंडक्ट करवाया जाएगा। डिक्लेरेशन जो होगी वो एग्ज़ाम होने के एक मंथ के बाद रिज़ल्ट की कर दी जाएगी। तो अब पोस्ट ब्रेकअप की पास बात करें कि रोस्टर की बात करें कि पोस्टें जो है टोटल इकसठ वो कैसे कैसे उनका ब्रेकअप किया गया है। तो जनरल के लिए इसमें तेईस पोस्टें रखी गई हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच, एससी के लिए दस, ओबीसी के लिए छः, एसटी के लिए चार, एक्स सर्विसमैन जनरल के लिए आठ, एक्स सर्विसमैन एससी के लिए एक और जनरल विडो फ्रीडम फाइटर के लिए एक। और पीडब्ल्यूडी यानी कि पीएच यानी कि फिजिकल हैंडीकैप की बात करें तो तीन पोस्टें हैं इसमें, तीनों जो है एक एक कैटेगरी ब्लाइंडनेस और डीफ और एक पोस्ट जो है लोकोमोटिव के लिए रखी गई है। तो इस प्रकार से तीन अलग अलग पोस्टें हैं इसमें हैंडीकैप के लिए भी।
कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों इसमें जो है कैंडिडेट हिमाचल से बोनोफाइड है, सिर्फ वो ही इस पोस्ट के लिए APPLY कर सकते हैं। अगर आपके पास हिमाचल बोनोफाइड सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इस पोस्ट के लिए APPLY नहीं कर सकते। इसके अलावा जो है एक इम्पोर्टेंट पॉइंट इनकी तरफ से बताया गया है कि अगर नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स इस पोस्ट के लिए APPLY करने के लिए अधिक हो जाते हैं तो तो फिर इस जो इनका एग्ज़ाम है वो प्री प्री और मेन दो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा HP स्टेट कोऑपरेटिव बैंक। अगर इस एग्ज़ाम नंबर ऑफ़ एप्लीकेशन कम आते हैं तो सिंगल एग्ज़ाम ही इनकी तरफ से लिया जाएगा। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो इनको दस तीन सौ और अठतीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से जो है न्यू पे स्केल में फ़िक्स किया जाएगा। और कुछ और अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इन्होंने बताए हैं। ये जो पॉइंट है दोस्तों आप खुद रीड कर लेंगे। आपको अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारी वेबसाइट जो है W W W him dash India dot com, जिसको आप स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं, इस वेबसाइट को आप गूगल पर सर्च करेंगे, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ASSISTANT MANAGER के लिए जो है सेकंड क्लास ग्रेजुएशन अगर किसी ने पास किया तो वो इस पोस्ट के लिए APPLY कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी के पास बैंकिंग का तीन वर्ष का एक्सपीरियंस है तो पचास परसेंट से कम भी मार्क्स है उसके, तो तब भी वो व्यक्ति जो है इस पोस्ट के लिए APPLY कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा, जैसे कि हमने बताया है कि दो फेज़ पे होगा वो, प्री और मेन। अगर मान लीजिए नंबर ऑफ़ कैंडिडेट कम होते तो सिर्फ प्री एग्ज़ाम होगा, अगर नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा होंगे इस पोस्ट के लिए तो दोनों एग्ज़ाम होंगे। प्री की बात करें तो आपका टोटल हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे और सिक्सटी मिनट्स का ये जो है एग्ज़ाम होगा। बाईलैंग्वेज एग्ज़ाम होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन पूछे जाएँगे। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज के आपको टोटल थर्टी क्वेश्चन आएँगे जो तीस मार्क्स के होंगे। ट्वेंटी मिनट आपको दिए जाएँगे इसको सोल्व करने के लिए। न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो थर्टी फाइव क्वेश्चन आएँगे, पैंतीस ही मार्क्स के होंगे, ट्वेंटी मिनट इसको दिए जाएँगे। रीजनिंग के भी थर्टी फाइव और थर्टी फाइव मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, बीस मिनट इसके लिए दिए जाएँगे। तो कुल मिला के ऐसे आपको सिक्सटी मिनट इस पेपर को सोल्व करने के लिए दिए जाएँगे। और इससे जो टेन टाइम्स कैंडिडेट जो जैसे सिक्सटी वन पोस्ट है तो उसके टेन टाइम्स जो कैंडिडेट है नेक्स्ट मेन एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई किए जाएँगे। और मेन एग्ज़ाम में आप देख सकते हैं टोटल जो है दो सौ मार्क्स का आपका पेपर होगा और जिसमें दो सौ ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे। क्राइटेरिया और नंबर ऑफ मिनट्स जो है आप इस वक्त स्क्रीन पे देख सकते हैं। फिर जो कैंडिडेट मेन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेगा उनका तीन रेशो के हिसाब से जो है इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएँगे। इसमें जो इंटरव्यू की प्रथा भी जारी रखी गई है, तो जो मेन पास कर जाएँगे उनका फिर इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के माध्यम से फिर उनकी सिलेक्शन की जाएगी। सिलेबस या अदर और फॉर्मेट आप इसके लिए हमारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं।
एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 45 वर्ष रखी गई है। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी को इसमें रिलैक्सेशन भी दी गई है। तो ये सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आपको इसमें भी जो है एज में भी छूट दी जाएगी। अप्लाई कैसे करना है उसके लिए भी कुछ इंस्ट्रक्शनें दी गई है। इन सबको आप हमारे P D F W W W him dash India dot com से डाउनलोड करके रीड कर लेंगे। और तो दोस्तों इस वीडियो में यही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो इनकी तरफ से बताए गए हैं। बाकी कुछ जो अदर इन्फॉर्मेशन है वो आप खुद रीड कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ऐसे डेली जॉब अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा ताकि जो हिमाचल में जॉब देख रहे हैं कैंडिडेट उनके तक ये वीडियो पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.